मैविश आपने बसंत कभी मनाई है बचपन ने देखते थे जब भी बसंत आतू थी चटो पे स्पेशल एहतमाम किया जाता था मामू, चातू मेरे सारे गुडिया लेकर आते थे और हमेशा सर्म कहते थे के ओके हम भी जब बड़े होंगे तो ऐसे ही गुडिया उडाएंगे मुझे पतंग उडाने का बहुत जो क्या आपको है नहीं बड़े होने का दूसरे के तालूप नहीं है हुदा, बच्चे भी बसंत बहुत शौफ से मनाते हैं और जैसे कि हुदा आप कह रही हैं कि छटों पर चट जाए करते थे लेकिन फिर ये बैन हो गया एवेंट और इसलिए बैन हुआ हमारी अपनी लापरवाईयों की वज़ा से कि बच्चे चटों से गिरते थे और डोर या पतंग को पकड़ने के लिए सडकों पर भागते थे और ट्रैफिक हाथ साथ का शिकार भी होते थे तो नाजरीन को ये भी याद रखना चाहिए कि इस तरह कि लापरवाईयों ना की चाहिए बिलके जिस दिन ये इवेंट हो और मैं कहते हूं कर ला करे हो वह खुप सुरत इवेंट है उस दिन जितनी भी ग्राउंड्स है उन एरियास की ये मेरा अपना एक आईडिया है एक मश्वरा है वहां जाकर बसंद जुरूर मनाएं लेकिन किसी किसंदी हाइट पर जाने पर सिन पाबंदी होनी चाहिए पंजाब में एक बार फिर जणाब बसंद की खुष खबरी है और बर्तों की पाबंदी के बाद पंजाब की फ़जाओं में एक बार फिर से हुदा रंग बरंगी पतंगे जहें वो दिखाई देंगी और बिलकुल बो काठा की सदाएं भी गु देख जखेंगि बसंत एक जराई तहवार है जिसके रवाय स्ददीयों पुरानी है इसे हवाले से सरफराज नकभी की रिपोर्ट देखते हैं बसंत एक जराई तहवार है जो जाती हुई सर्दियों और आती हुई बहार को खुशाम्देथ कहने के लिए मनाया जाता है ये वो वक्त होता है जब फस्लें कट जाती है और किसान की महिनत का समर इसके पास आता है रोपेली दूप में बहार की आमत की नवीद सुनाती हुई खुशकवार ठंडी हवा, दिलों को गुदगुदाती और नई उमंग पैदा करती है इस मौके पर नई कपड़े पहने जाते हैं, पक्वान बनते और बागों में जूले डलते हैं जिन पर जूलते हुए दोशीजाएं, महिये गाती, टपे सुनाती और बसंद बहार की गीत काहे जाते बरेसगीर के शहरी अलाकों में बसंद मनाने की रवायत, खौजा निजाम उद्दीन ओलिया से मनसूब है मौलों के दोर में इस तहवार को जशन नौरोस के नाम से मनाया जाता था इसे जशन बहारा भी कहा जाता था पसंद के मौसम में पतंगे उड़ाने की रवायत भी बहुत कदीम है रंग बरंगी पतंगे आस्मान को किसी ऐसे वसी कैन्वस में बदल देती है जहां रंग लक्स करते और बो काटा की सदाएं दिलों को जोश से बहर देती बसंद हर तब काई फिक्र के लोग मनाते हैं मगर हिंदू इस तहवार को अपनी देवी सरस्वती से मनसूब करते है और यकिन अब एक बेहतरीन तहवार है लेकिन इस बात पर तबज़ देनी चाहिए कि इससे किसी का नुक्सान ना हो खसुसान धात इस्तमाल ने की जाए केमिकल और शिशा लगी डोरे इस्तमाल ने की जाए और बसंद मनाई जाए एक अच्छे तरीके से मनाई जाए आगे बड़ते हैं लहुरियों के लिए जो खुशकबरी आपको सुना दी गई जी बिलकल और यों के लिए बड़ी खुशकबरी है कि उनको पसंद दीता तहवार बसंद जो है गुजशता आठ सालों से जो बैन था उसको दुबारा से बहाल कर दिया गया है तो इस हवाले से जो मजीद तफसिलाद हैं हम फ्याद अलहसन साब से जानते हैं कि क्या तफसिलाद हैं जी सर बताईएगा बिसमिल्ला रख्मार रहीम आज सीम साब की क्यादत में मीटिंग हुई और पिछले कई हफतों से एक प्रेशर डिवेलप हो रहा था सीम साब पे भी और बिंगा कल्चर मिनिस्टर मेरे पे भी मीडिया की तरफ से भी सिवल सुसाइटी की तरफ से भी के ये बसंद होनी चा साथ उसके जो नेगेटिव परिलू है जिसक्यवेसे जहाय वो剬 आवामको को दोफोब सान भी होता है उसको रिकवर करने के लिए उसको overcome करने के लिए उसको control करने के लिए कमेटी बिनाई है ला मिनिस्टर हैं मैं as a culture minister हूँ आई जी पंजाब हैं डी सी लाहोर हैं अडिशन चीफ सेक्टरी हैं मिया यूसफ लाओदीन साब सेवल सुसाइटी की तरफ से हैं वबश लुक्मान साब जो है मीडिया की तरफ से हैं ये कमेटी एक हफते के अंदर अपनी रिपोर्ट देगी और उस रिपोर्ट में वो तमाम गुजारशात और समिशन दी जाएंगी कि इसके जो negative पहलू हैं बसंद के उनको किस तरह कंट्रोल किया जा सकता है बिल्कुल बसंद के जो मनफी पहलू है उस पर भी बिल्कुल गौर फिकर किया जाएगा और एक हफते के अंदर जो कमेटी है अपना फैसला भी देगी लेकिन बड़ी और खुर्षभडी की बात ये है लाहुरियों के लिए जो बसंद है वो फरवरी के दूसरे हफते में जो है लाहुरियों मना सकेंगे और अपना जो पसंदी दा तहवार है वो दुबारा से इस चीज़ से लिच्वंगा प्रवाजों का आगाज जून 2019 से होगा हफते में तीन परवाजी इसलावबाद से लंदन दर्म्यान चलाई जाएंगी बरतानवी डेप्टी हाई कमेशनर रिचर क्रारर का कहना है कि पाकिस्तान में अमनामान की सुरतेहाल बेहतर हो चुकी है इस पर रेपोर्ट कर रहे हैं भशीर चाधरी मुल्की महास पर पाकिस्तान को एक और बड़ी कामियावी मिल गई बरतानवी एरलाइन ब्रिटिश एरवेज ने पाकिस्तान के लिए फ्लाइट ऑपरेशन बहाल कर दिया और हुआ। सूज दोहजार आठ में बिटिश एरवेज ने सेक्योरित तूरु टी हाल कैपा इंदाइन का ऑपरेशन पाकिस्तान घर में मौतिल कर दिया था. बिटिश एरवेज ने दस साल बाद पाकिस्तान में परवाजे बहुत करने का ऐलान किया. मुझे बुटिश एवेज की दसाल बाद पकिस्तान वापसी पर बखुट हुषी होड़ ही है Pakistan प्रतेन किदर्मियन तरेक्ट लिंक हुणने से ये वज़ है की पकिस्तान मे अमन आमान की सुरती हाल बट होगा ही है और दोनों मुमालक के दर्मियान तालीम और तिजारत के दाइड़ वसी हो रहा है मैं जून 2019 में बृटिश एवेज के पहले तयारे की आमद के मुंताजिर रहूंगा बृटिश एवेज के आने से बेनल अक्वामी सर्मायकारों के पाकिस्तान पर एतमाद में इसाफा होगा उधर आइस प्यार ने भी बर्तान्वी एवेज के फ्लाइट आपरेशन की बहाली के इक्वाम को खुशाइंद परार दिया डी जी आइस प्यार के मताबक पाकिस्तान में अम्न और इस्तेह काम आ रहा है पाकिस्तानी कौम और सेक्यूरिटी फोसेस की दिहाईों पर मबनी चित्तुचहद बिलाखिर रंग डा रही है नवास चरीफ के गार्ड बदमाशी से बाज ना आए पार्लिमेंट के बाद एहतसाब अदालत में भी साहाफियों को धक्के दिये साहाफियों ने इहतजाज करते हुए नारे बाजी की नवास चरीफ ने गार्ड शुकूर के खिलाफ एक्शन लेने की जकीन दिहानी करा दी कैमरा मैन पर तशद्द करने वाले दोनों गार्ड को जेल भेज़ दिया गया इससाब अदालत में पार्लिमेंट हाउस का रिपले साबिक जिर्यादम नवाश शुरीफ के गार्ड फिर आपे से बाहर हो गए साहाफियों को दूर रखने के लिए धक्के दिये नवाश शुरीफ जैसे ही इससाब अदालत में पहुचे तो साहाफियों में उन्हें खेर लिया नीजी चैनल के कैमरा मैन पर तशद्द के खिलाफ एथजाज रिकार्ड तराया जो साबिक वद्रियादम के गार्ज और लीगी वकला को ना भाया जिता है उसे फहाफियों जिधा वे चाहिए उक्टा करेंगे साहाफियों इससाब अदालत में विद्रिया फ्हञाँ में तो dellत करेंगें सब्कानें के मताभिक होगा तराद इस पर है कि कैमरामेन ने भी मारा, शिकूर के खिलाफ भी एक्शन लूँगा, इंसाफ हर तरफ से होना चाहिए. कैमरामेन सीद वाजिशा पर शिकूर्ट करने वाले दोनों गार्ज को जेल भेज़ दिया गया, गार्ज ने जमानत की दुखास भी दायर कर दी, दूसरी तरह डिप्टी चेर्मेन सैनेट सनीम मांडवी वाला ने कैमरामेन पर शिकूर्ट की मदम्मत करते हुए कहा, कि पारल शिष्टा रोज नेब में पेशी के बाद वज़िर आला महमूद खान ने कहा था कि नेब ने उन्हें क्लीन चिट दे दी है लेकिन एक ही रोज में सारे दावों की हवा निकल गई, जब नैप ने ये और जारी किया, कि वो सीम पख्तूमखा के जवाब से मुतमई नहीं, और जरूरत पढ़ने पर उनको दुबारा तलब किया जा सकता है, अब सब नसरे महमूद खान की दरफ हैं, और वो खालिबन नजरे चुरा रहे हैं, कि कोई बतलाओ, कि हम बतलाएं क्या, जेल में खैद मुस्मिलीगी रहनुमा हनीफ अबासी ने हुकूमत को खत लिखकर बेटी का इस्तीफा मनजूर करने का मतालबा कर दिया है, उधर MS डॉक्टर तारिक नियाजी अपने ही दावों की नफी करने लगे हैं, अमर्जनसी में स्टाफ कम का कहा, लेकिन एक डॉक्टर का तबादला भी कर दिया, इसे बारे में तफसिलाथ के लिए आपको रिपोर्ट दिखाते हैं, बेनजीर भुट्टू अस्पताल की डॉक्टर अरीबा का इस्तिवाई वजीर की MS को फॉन कॉल का मूमला तूल पकड़ किया, अस्पताल MS डॉक्टर नियासी के रवएए पर इस्तिवा देने वाली डॉक्टर अरीबा के वालत और मुस्लिम लीग नून के रहनुमा, हनीफ अबासी का ड्याला जेल से खत भी मनजर आम परा आगिया, लीग नहिंकर नूमा हनीफ अबासी का कहना है कि मेडी बेटी का स्तिवा मनजूर किया जाए, उन्होंने जेल से बजरिया खत हुकुमत से मतारिबा किया कि मेरी बेटी डॉक्टर अरीबा किसी इंपॉईरी कमेटी के सामने पेश नहीं होगी क्या ये निया पाकिस्तान है कि जेल में बंच सियासी मुखालिब की बेटी से बदला लिया जाए हनी फबासी ने राजा वशारत को भी खत लिखा जिसमें उन्होंने अपनी बेटी का साथ देने पर शुक्रिया अदा किया दूसरी जाने बेनजीर भुट्टो अस्पताल के एमेस डॉक्टर तारिक न्यासी अपने ही दावों की नफी करने लगे डॉक्टर अरीबा के तबादले से इंकार करने वाले डॉक्टर तारिक न्यासी ने एमर्जनसी से ही एक डॉक्टर का ओपीडी में तबातला कर दिया डॉक्टर न्याजी ने डॉक्टर रइबा के तबादले से इंकार की वजा इमिर्जनसी में डॉक्टर्स की कमी बताई की उधर वजिर आला पनजाब नौन एशू करार देते हुई सारे मौमले से लातालुकी का इसहार कर दै सहाफी के सवाल पर वजिर्याला ने जवाद त्या बस मीडिया ने इशू बनाया है मौमला MS ने देखना है उन्होंने नहीं अलबता आडियो किसने लीग की इसकी तहकीकात करेंगे